प्यारे दोस्तों, आज की कहानी का शीर्षक है, Lali Aur Prakriti Ka Uphar। ये कहानी एक नन्ही Lali की है जो कि अनूठे उपहार की खोज में है। नन्ही Lali अपने माता-पिता के साथ एक छोटे से शहर में रहती थी। वह एक प्यारी लड़की थी। उसके शिक्षक और दोस्त उसे बहुत पसंद करते थे। छुट्टियां शुरू होने पर उसकी शिक्षिका ने हर किसी को कुछ ऐसा लाने के लिए कहा जो महंगा ना हो, लेकिन लगातार अद्भुत उपहार दे। ऐसे उपहार लाने वाले को पुरस्कृत किया जाएगा। घर लौटने के बाद उसने अपने माता-पिता को इस बारे में बताया, लेकिन पापा और मम्मी को इस बारे में कोई अंदाजा नहीं था कि उसे क्या खरीदना चाहिए। Lali गहरी सोच में डूब गई कि वो अब क्या करेगी। हर साल की तरह इस साल भी Lali अपने दादा-दादी के पास छुट्टियां बिताने गांव गई। वो हमेशा वहां के ग्रामीण जीवन का आनंद लेती थी और बहुत तरोताजा और खुश रहती थी। Lali ने अपनी दादी को शिक्षक के द्वारा दिए गए कार्य के बारे में बताया और उसी के बारे में कुछ सुझाव मांगे। दादी ने हंसते हुए कहा कि केवल पौधे और पेड़ ही हैं जो निस्वार्थ भाव से आपको अपना सब कुछ दे देते हैं। उनका दिया हुआ सब कुछ किसी अमूल्य उपहार की तरह होता है। दादी ने कहा कि पेड़ और पौधे आपसे कभी कुछ नहीं मांगते, वे प्रकृति से सब कुछ लेते हैं और हमें पोषण देने के लिए शुद्ध ऑक्सीजन और फल लौटाते हैं। वे मानव निर्मित प्रदूषण को भी साफ करते हैं और प्रकृति और पर्यावरण का ख्याल रखते हैं। इससे अद्भुत उपहार और कुछ भी नहीं हो सकता। ये सुनकर Lali बहुत खुश हुई और उसने शिक्षक के लिए एक सुंदर नीम का पौधा लाने की सोची। जब उसने गांव छोड़ा तो जीवन की इस खूबसूरत धारणा के लिए अपनी दादी को धन्यवाद दिया और खुशी-खुशी अपने नीम के पौधे के साथ शहर लौट आई। जब Lali स्कूल गई तो उसे बहुत आश्चर्य हुआ जहां उसने देखा कि हर किसी के हाथ में शिक्षिका के लिए एक पौधा है। शिक्षिका बहुत खुश हुई और सभी ने वृक्षारोपण दिवस मनाया। शिक्षक ने प्रत्येक छात्र को एक उपहार दिया। सभी छात्र बहुत उत्साहित थे कि उपहार बॉक्स के अंदर क्या है। जब उन्होंने बक्सा खोला तो उन्हें अंदर विभिन्न प्रकार के बीज मिले। शिक्षिका ने उनसे इन बीजों को अपने इलाके और पार्क में पंक्तिबद्ध रोपने और नियमित रूप से पानी देकर उनकी देखभाल करने को कहा। उन्हें बढ़ते हुए देखना सचमुच मज़ेदार होगा, है ना? इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि पेड़ मानवता के लिए सबसे अच्छा उपहार है, हमें उन्हें बचाना चाहिए। आइए अपने पर्यावरण को बचाने के लिए पेड़ों को बचाने का संकल्प लें। अगर आप ऐसी और रोमांचक कहानियां सुनना चाहते हैं तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। यही कहानी हमारे चैनल पर अंग्रेजी में भी उपलब्ध है, जिसे सुनने के लिए विवरण में नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें।